मूंग डाल की कचोड़ियों के साथ जो आलो की सबजी बिना प्याज रसन वाली सरकी जाती है यह सबजी बिलकुल है और यह बहुत ही कम टाइब में बन जाती है तो यहां मैंने दू मीडियम साइज के टमाटर ले दिये हैं जो ग्राम में देखा जाए तो 145 ग्राम के करीब है इसे पतले स्लाशिस में काट दिया है और सारे मसाले जो है हम इसी में डाल देंगे 2-3 इसे में डाल देंगे टमाटर है मसाले और हाइ फ्लेम में ही ये इसे एक मिनट तक करेंगे में न्युत करेंगे बस एक मिनट ट़ोग है करने के बाद हम डाल देंगे पानी 2-3 बार पाणी डालатьсяं कर काई अगर या चार्म ग tadi चाई ज्याय कर दो किसे अलिए और हैं मैं आउंप सकते हैं और मैंने शेज़कboth कॉछते हृट जो इसे हमें रहते हृब में तो सोड देखकों कर कर दो तो इसमें हम डाल देंगे ग्रीन चिली जब मसाले अच्छे तरीकिसे फ्राइ हो जाए इसे तेल रिली हो जाए अच्छे तरीकिसे मसालों का भूनना बहुत ही जरूरी है तो ग्रेवी के लिए इसमें हम पानी डाल देंगे तो मैंने यहां करीब 500 ml वाटर का यूज किया है तो मैंने ग्रेवी को हाई फ्रेम में ही बनाया है इसे हम बॉइल होने के लिए छोड़ देंगे और यहां मैंने आधा किलो 500 ग्राम आलू ले लिए है जिसे मैंने बॉइल कर लिए है चोटे चोटे टुकडू में जैसे अमोंग डाल की कचोरियों के साथ जो आलू की सबज कि दी जाती है उसमें आलू बूचहीं चोटे-चोटे पीसिस में होती है जब घ्रेवी खोरने लगे तब आलू मिज में डाल देंगे और अगर इसमें कुछ पीसिस जो हैं बड़े-बड़े रह गाहें आलू के तो उसे हम चोटे-चोटे टुकडू में तोड देंगे जै पकने देंगे, वैसे हमारी सब्जी जो है बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं, इसके ग्रेवी भी हमें ज़्यादा गाड़ी नहीं रखनी है, दोस्तों, तो बस मुंगदर की कचोड़ियों के लिए हम इसी तरी की सब्जी बनानी है, और यह बिल्कुल फोटलों में द दबादे, नीचे के बेल आइकन दबादे, जिसले नेक्स वीडियो के सारी नुट्रिपिकेशन आपको मिलता रहे, थैंक यू.